हेलो बच्चों, तो आज हम Chapter 2 Exercise 2.3 का क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करेंगे, राइट। उससे पहले जो GK का है, जो मैं पिछले वीडियो में बताया था, जो नाइल नदी है, ये नील या नाइल जो भी बोलिए आप, वो सबसे लंबी नदी है। और दूसरा नंबर पे जो है वो है अमेजन, ठीक है। ये जो देख सकते हो अमेजन रिवर जो है वो दूसरी सबसे बड़ी लंबी है और उसकी जो लंबाई है लगभग 4000 माइल है, ठीक है, लगभग 4000 माइल लंबी है, ठीक है। अभी हम चलते हैं अपने पढ़ाई पे, ओके। तो ये आपका 3 नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हो आप। और यहाँ पे दिया है multiply and reduce the product to lowest, lowest form, ठीक है। पहले इसको मल्टीप्लाई करना है और उसको लोएस्ट फॉर्म में लाना है इफ पॉसिबल, और बताना है ये प्रॉपर और इम्प्रॉपर है, जो रिजल्ट आएगा वो प्रॉपर है या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। अगर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है तो उसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, राइट। तो शुरू करते हैं। ये जैसे इम्प्रॉपर है, पहले इसको, सॉरी ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इसको पहले इम्प्रॉपर करके मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका टू बाई फाइव मल्टीप्लाइड बाय, इसको हम सॉल्व करेंगे तो 21 डिवाइडेड बाई 4, ठीक है। जैसे मैंने बताया था ऊपर वाला ऊपर से ही मल्टीप्लाई होगा, यानी कि 42, और नीचे वाला नीचे से, यानी कि 20, ठीक है। ये सिंप्लीफाई हो सकता है, जी हाँ बिल्कुल हो सकता है। ऊपर वाले में अगर 2 हम डिवाइड करेंगे और नीचे वाले में भी सेम 2 डिवाइड करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, जो नया रिजल्ट आएगा वो हो जाएगा 21 बाई 10, ठीक है। 42 में 2 डिवाइड करने से 21 और 10 में 2 डिवाइड, सॉरी 20 में 2 डिवाइड करने से 10। सो पहले का रिजल्ट आ गया 21 बाई 10। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट में। हाँ जी, ये जो था 21 बाई 10, ठीक है, ये इम्प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर है, इसलिए इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करना है। मिक्स्ड में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा 2 होल, सिंपली आप इसको कैसे कन्वर्ट कर किया जाता है, डिवाइड कीजिए, ठीक है, जो रिमाइंडर बच जाएगा वो उसी में डिवाइड हो जाएगा। आप देखिए, जिनको नहीं पता उनको मैं बता देता हूँ। 10 अगर 2 हो जाएगा तो 20, रिमाइंडर कितना? वन। तो ये टू हुआ तो यहाँ पे हमने टू लिख दिया। रिमाइंडर को यहाँ पे लिखेंगे और जो द ten है, जो यहाँ नीचे था, उसको हम नीचे लिखेंगे उसी तरह से, ठीक है? टेन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ़ ट्वेंटी वन इधर शिफ्ट हो जाएगा, ब्रेक होके, ठीक है? तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया, ठीक है? अभी नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो इसमें भी आपका मिक्स्ड है, उसको हम कन्वर्ट करेंगे पहले थर्टी टू बाई फाइव, फिर सेवन बाई नाइन, ठीक है? इसको वो हम सेम वे में करेंगे, ये फोर्टी फाइव, ठीक है? और बत्तीस को सात में गुना करेंगे तो सात दूने चौदह, बच गया एक, ठीक है? सत्य इक्कीस, यानी कि twenty one plus one twenty two, इस तरह फॉर्मेट में आ रहा है। इसको अगेन आप, ये तो इम्प्रॉपर है, इम्प्रॉपर को आप मिक्स्ड में कन्वर्ट कीजिए। कैसे करेंगे? इसको हम सेम वे में डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा। जैसे इसका आपका हो जाएगा आ, चार, ओके, फोर हो जाएगा। तो पहले आप इधर फोर लिख दीजिए, फोर होगा तो वन एट्टी हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा तो बच कितना गया? फोर्टी फोर। तो यानी कि यहाँ रिमाइंडर को लिखेंगे फोर्टी फोर और नीचे forty five, four whole forty four oblique forty five. ये आपका रिजल्ट हो गया किस वाले का? सेकंड का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अभी। अभी सेम वे में आप इसको भी कर सकते हो, इन दोनों का आप कीजिए, इसको भी आप कीजिए, लास्ट तो फिर मैं कर देता हूँ। इसको मिक्स्ड है तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो क्या बनेगा ये thirteen oblique five multiplied by three, ठीक है। इसमें थ्री में मल्टीप्लाई किया गया है, थ्री में मल्टीप्लाई मतलब ये ऊपर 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 ही होगा, नीचे थ्री है मतलब क्या है, नीचे वन माना जाता है, ठीक है। तो थर्टीन इंटू थ्री थर्टी नाइन, कोई कंफ्यूजन नहीं, नीचे फाइव, ओके, फाइव इंटू वन या कुछ भी नहीं लिखेंगे चलेगा, सीधा सीधा फाइव हो जाएगा। तो ये भी इम्प्रॉपर है, तो इसको अगर कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, ये आपका seven whole four by five हो जाएगा, ठीक है। ये भी सॉल्व हो गया।
लास्ट वाले को अभी सॉल्व करते हैं। कितना होगा ये? Seven into three twenty one plus four यानी कि ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। किसमें मल्टीप्लाई करना है? थ्री बाई फाइव में। तो कितना होगा? Seventy five divided by thirty five, right. But यहाँ पे एक चीज़ है, ये सिंप्लीफाई नहीं हुआ है, इसको और सिंप्लीफाई किया जा सकता है। कैसे सिंप्लीफाई करेंगे? इसको भी डिवाइड कर दीजिए फाइव पे और इसको भी डिवाइड कर दीजिए फाइव पे। कितना होगा? ऊपर हो जाएगा फिफ्टीन, नीचे हो जाएगा सेवन। अभी भी इम्प्रॉपर है, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये हो जाएगा two whole one by seven. कैसे हुआ पता है ना आपको, मैंने बताया इससे पहले, सेवन टू फोर्टीन, ठीक है। टू इधर चला गया, जो रिमाइंडर बचा वो इधर चला गया और डिनोमिनेटर जो है, जो था वही डिनोमिनेटर इधर आ गया, ठीक है, हो गया। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में नंबर फोर और नंबर फाइव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सो थैंक यू, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि नोटिफिकेशन वाला बेल भी दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको आता रहे।